रामगोपाल वर्मा ने सोशल मीडिया और sushant singh rajput मामले पर बोलते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर मुझे लगता है कि हर किसी को हर किसी से दिक्कत है। खासकर सोशल मीडिया पर ट्विटर जैसा प्लेटफॉर्म जो है वो भौंकने वाले कुत्तों के लिए है। हर कोई इससे अछूता है और मुझे नहीं पता कि सोशल मीडिया पर ट्वीट करने से या बोलने का क्या परिणाम निकलता है। sushant singh rajput केस का क्या हुआ? इतने लोगों ने ट्वीट किया, लेकिन मामला क्या रहा? रामगोपाल वर्मा कहते हैं कि मैं ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म को सिर्फ अपनी राय रखने के लिए यूज करता हूं। मैं कभी उस पर कमेंट्स नहीं पढ़ता हूं, मैं सिर्फ अपने विचार रखने के लिए इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करता हूं। मुझे उन लोगों के बारे में सोचने का वक्त नहीं है जो मेरे बारे में लिखते हैं। आपको बता दें कि रामगोपाल वर्मा नाइंटीज़ के एक काफी पॉपुलर डायरेक्टर थे। हालांकि पिछले कुछ समय से उनकी जो फिल्में हैं वो थोड़े फीके रिस्पॉन्स के साथ रही। कई सारे रियल लाइफ इंसिडेंट्स पर उन्होंने फिल्में बनाई हैं, फिर चाहे नीरज ग्रोवर मर्डर केस हो या फिर 9/11 का अटैक हो, रामगोपाल वर्मा ने इन सभी इंसिडेंट्स पर फिल्में बनाई हैं। पिछले कुछ समय से रामगोपाल की फिल्में जो हैं वो बहुत ही छोटे बजट पर बनाई जाती है। यही कारण है कि बहुत छोटे लेवल पर उनकी फिल्में सिमट भी जाती है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि अगर रामगोपाल वर्मा sushant singh rajput के मामले में फिल्म बनाएंगे तो क्या वो जस्टिस कर पाएंगे? आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर रामगोपाल वर्मा ने वैसे तो sushant singh rajput मामले में ज्यादा नहीं कहा, लेकिन हाँ, एक टाइम ये भी था जब उन्होंने reah chakravarty की तरफ अपनी सपोर्ट दिखाई थी।